Hello everyone, good morning, नमस्कार। 8 नवंबर 2020 और आज के The Hindu newspaper को हम लोग एनालिसिस करेंगे, डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे यूएसए के इलेक्शंस के बारे में। यूएसए में प्रेसिडेंट का इलेक्शंस हुआ और प्रेसिडेंट के इलेक्शन के बाद जो बिडेन फाइनली जो है वो इलेक्टेड किए गए वहाँ पर फोर्टी सिक्स्थ प्रेसिडेंट के रूप में। ठीक है, तो जो मेजोरिटी चाहिए थी 270 इलेक्ट्रॉल की, वो क्रॉस करके ये जो है, अ, फोर्टी सिक्स्थ प्रेसिडेंट बन गए हैं अमेरिका के। इसके अलावा कमला हैरिस जो है पहली महिला और पहली, अ, माइनॉरिटी वाइस प्रेसिडेंट अब होंगी। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। क्या इम्पैक्ट पड़ेगा दुनिया भर के रिलेशंस के बारे में, उसके बारे में भी, अ, आने वाले कुछ टाइम में पता चलेगा। तो कई सारी चीज़ें हैं जो बेसिक बेसिक आपको यहाँ पर पढ़नी है। सबसे पहले अगेन मैं बता रहा हूँ, फोर्टी सिक्स प्रेसिडेंट है, इसको नोट कर लेना। और 270, अ, क्रॉस कर गए जो मेजोरिटी इनको चाहिए थी। ठीक है, इनके अलावा कमला देवी हैरिस, ये इनका एक रिलेशन इंडिया से, यूएस सीनेटर फ्रॉम कैलिफोर्निया से सीनेटर है ये, और ये पहली महिला और फर्स्ट इंडियन और अफ्रीकन अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट बनेंगी। और दो, अ, यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप और इसके बाद जो अब प्रेसिडेंट जो बिडेन, उनके बीच में जो आर्ग्यूमेंट्स हुए, बहस हुई, अ, इस इलेक्शंस को लेकर, तीन टॉपिक्स पर सबसे ज़्यादा हुई। पहला है कोरोना वायरस पेंडेमिक, इसके अलावा लेवल्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट और फ्रेइंग रेस रिलेशनशिप। इन सब की वजह से दोनों तीन, तीन ऐसे इश्यू थे जो दोनों के बीच में हाईलाइटेड रहे और उनके बेसिस पर ये इलेक्शन लड़ा गया। तो फाइनली जो बिडेन को विक्ट्री हासिल यहाँ पर हुई है। और कुछ इश्यूज था, पेनिनसिल्वेनिया में जो लीड मिली इनको, उसकी वजह से ये एक तरफा जो है विक्ट्री कर गए और ये फोर्टी सिक्स प्रेसिडेंट के रूप में जो है वो काम करेंगे। इनके अलावा इन्होंने, अ, ट्वीट किया और कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताई, जैसे America, I am honoured that you have chosen me to lead our great country, the work ahead of us will be hard, but I promise you this, I will be a president for all American, whatever you voted for me और not, I will keep the faith that you have placed to me. इनका कहने का मतलब ये है कि आपने मुझे वोट किया हो ना किया हो, लेकिन मैं आप सबके लिए मिलकर काम करूँगा। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्होंने इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी। तो फोर्टी सिक्स प्रेसिडेंट होंगे जो बिडेन। भारत के साथ क्या रिलेशन होंगे इसका आने वाले समय में पता चलेगा, क्योंकि वाइस प्रेसिडेंट भी रहे थे, तो भारत सरकार के साथ इनके पास, अ, रिलेशन पहले से थे और हो सकता है कि हम रिलेशन में इम्प्रूवमेंट देखने को मिले। ये आने वाले टाइम की बातें होंगी सारी। उसके बाद बात करेंगे India successfully launch earth observation satellite E O S zero one, earth observation satellite zero one. ये इसरो का पहला मिशन है 2020 के अंदर, क्योंकि पेंडेमिक की वजह से डिस्टर्ब रहा था। तो यहाँ पर कई सारी चीज़ें हैं। फॉर एग्जांपल, ये फ्लाइट जो कैरी करी है वो P S L V C forty nine नहीं है। ठीक है, सी फोर्टी नाइन ना, नाम होता है और पी एस एल वी का मतलब एक लॉन्च व्हीकल जिसको बोलते हैं, पोलर से, अ, सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल।
आपने P S L V, G S L V इस तरह के ज़रूर पढ़े होंगे। पी एस एल वी जो है इंडिजीनियसली भारत ने डेवलप किया है और भारत का ये है कैरिंग कैपेसिटी जिसको होती है। और पी एस एल वी और जी एस एल वी में डिफरेंस ये होता है कि अगर हैवी कोई भी मिसाइल लॉन्च करनी है या हैवी कोई पेलोड लेके जाना है तो वो जी एस एल वी की रिक्वायरमेंट होगी, जिसके बारे में हम काम कर रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा इसमें इंजन्स के बारे में हमने रिसेंटली पढ़ा था, रैमजेट और स्क्रैमजेट इंजन्स के बारे में। रैमजेट और स्क्रैमजेट भी सेम चीज़ें हैं। स्क्रैमजेट इंजन्स की रिक्वायरमेंट तब होती है जब, जब हमें हैवी कोई पेलोड लेके जाना है या जी एस एल वी को हमें उसमें स्पीड को या उसको कैरिंग कैपेसिटी को बूस्टअप करना है। इनके अलावा आप, आपने पढ़ा होगा मैक, हाइपरसोनिक, सुपरसोनिक, सबसोनिक, इस तरह के कंटेंट, इस तरह के कंसेप्ट भी आपको देखने को मिलेंगे। सबसोनिक, सुपरसोनिक और हाइपरसोनिक तीन कैटेगरी जनरली होती है, बाकी बहुत सारी हो सकती है। सबसोनिक अगर एक मैक से नीचे स्पीड होती है, मैक का मतलब क्या होता है, साउंड के कंपेयर में आ, मिसाइल की स्पीड क्या है, ठीक है, तो वो अगर इक्वल है तो वो एक से नीचे है तो वो रहेगी सबसोनिक में। अगर एक मैक से लेकर पाँच मैक तक है तो सुपरसोनिक और पाँच मैक से ऊपर चाहिए तो वो हो जाएगी हाइपरसोनिक, ठीक है। इसके अलावा इस सैटेलाइट के बारे में बात करेंगे। अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जो लॉन्च किया गया पी एस एल वी द्वारा, ये सतीश धवन स्पेस सेंटर के से लॉन्च किया गया और इसका जो एप्लीकेशंस है ये ज़रूर ध्यान रख लीजिए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके एप्लीकेशंस में agriculture, forestry, disaster management support और अदर सैटेलाइट के थ्रू जो है ये इसमें एप्लीके-, एप्लीकेशन होगी या इसका यूज़ कहाँ पे होगा, तो ये तीन सेक्टर मेजर हैं, ठीक है, agriculture, forestry and disaster management. UPSC में जो टेक्नोलॉजी के क्वेश्चंस आ रहे हैं वो मोस्टली क्वेश्चन जो है वो एप्लीकेशन बेस्ड है। फॉर एग्जांपल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एप्लीकेशन क्या है, साइबर सिक्योरिटी के बारे में हो, या दूसरे I R N S, Indian regional navigation satellite system के बारे में उन्होंने पूछा था। तो इस तरह के सवाल होंगे, उन सवालों को सोल्व करने के लिए ज़रूरी है कि हमें बेसिक इन्फॉर्मेशन हो, तो वो कुछ चीज़ें हमने यहाँ पर कवर करी। इसके अलावा यहाँ पर छोटे-छोटे इन्फॉर्मेशन है, जैसे दिल्ली फिर से नंबर ऑफ़ केसेस में नंबर वन हो चुका है या बहुत ज़्यादा केसेस वहाँ पर आ रहे हैं। इन सब के अलावा सबसे इम्पोर्टेंट जो यहाँ पर है वो ईरान के साथ रिलेशनशिप के बारे में एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आई है। इसको पढ़ने से पहले हम ईरान का मैप देखेंगे ताकि एक बार फिर से हमारी कंसेप्शनल क्लैरिटी या ज्योग्राफिकल क्लैरिटी जो है वो हो। अगर आप इस मैप में देखेंगे तो ईरान को ठीक यहाँ पर पाएंगे आप, वेस्टर्न एशियन कंट्रीज है, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के जस्ट नीचे। तो अगर आप इसके नेबरिंग कंट्री में देखेंगे तो पाकिस्तान, यहाँ पर अफ़गानिस्तान, ये तुर्कमेनिस्तान की बाउंड्री है, ये जो है कैस्पियन सी है, ठीक है, ये कैस्पियन सी की बाउंड्री है। ऊपर देखिए आप अज़रबैजान, इसके अलावा आर्मेनिया, ठीक है, टर्की, इराक, यहाँ पर कुवैत से डायरेक्टली तो नहीं लगता, लेकिन कुवैत से पर्शियन गल्फ के थ्रू टच करता है, यूएई को भी पर्शियन गल्फ के थ्रू टच करता है, बहरीन को भी पर्शियन गल्फ और कतर को भी पर्शियन गल्फ के थ्रू जो है टच करता है। और अगर आप यहाँ तक मानेंगे तो ये ओमान को भी टच करेगा गल्फ ऑफ ओमान के द्वारा, ठीक है। तो दो इंपॉर्टेंट गल्फ यहाँ पर, पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान, ठीक। इसके अलावा यहाँ पर एक जो स्ट्रेट ऑफ हार्मुज, एक जल संधि है जिसको वाटर बॉडीज बोल सकते हैं, ये दो वाटर बॉडीज को कनेक्ट करेगी, इसको स्ट्रेट बोलते हैं। तो ये अब न्यूज़ में क्यों, उसके बारे में हम पढ़ेंगे पहले और उसके बाद एक क्वेश्चन आप लोगों से पूछेंगे। यहाँ पर बात की जा रही है कि भारत और ईरान के बीच में जो रिलेशन डिस्टर्ब हुए थे किस वजह से, अमेरिका ने एक प्रतिबंध लगाया था, काटसा एक्ट आपने सुना होगा। काटसा एक्ट में बेसिकली ये प्रोविज़न था कि अगर कोई कंट्री ईरान, रशिया या नॉर्थ कोरिया के साथ ट्रेड रिलेशंस को बनाती है, एस्टेब्लिशमेंट करती है, तो अमेरिका उस पर सैंक्शन लगा सकता है। तो भारत के ऊपर भी ये डर था, ठीक है। हालांकि भारत को जो है वो उसमें रिलैक्सेशन दे दी गई थी, लेकिन क्योंकि प्रॉपर सप्लाई नहीं हो रही थी तो इस वजह से भारत जो है, भारत को इस प्रोजेक्ट से विड्रॉ करना पड़ा, चाबहार रेल प्रोजेक्ट से। और ये प्रोजेक्ट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था क्योंकि अगर आप देखेंगे भारत का जो प्लान था वो ये था कि इस ईरान के थ्रू, ईरान के थ्रू हम सेंट्रल एशिया तक एक्सेस करें। अगर भारत के पाकिस्तान और ईरान दोनों से रिलेशन ख़राब हो जाएंगे, इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे टर्की के साथ हमारे रिलेशन इतने अच्छे नहीं है, तो भारत को फ्लाइट इन एयर स्पेस के लिए बहुत लंबी यात्रा करनी पड़ सकती है, तो ये काफ़ी चैलेंजिंग हो सकता था। तो यहाँ पर ईरान के साथ वापस से रिलेशन बनाने के लिए, एस्टेब्लिशमेंट करने के लिए, और हो सकता है कि जो सैंक्शन थे भारत, भारत या किसी भी कंट्री पर वो उसको रिलैक्स कर दिया जाए। जो बिडेन हो सकता थोड़ा लिबरल इसमें स्टैंड ले। इसके अलावा यहाँ पर इन्होंने क्या बोला है कि भाई हमें आपने ज़रूर एग्रीमेंट हमारा नहीं, या एक तरीके से हम प्रोजेक्ट फेज़ टू पर काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन हमें रिक्वायरमेंट है, या उन्होंने रिक्वेस्ट करी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कि हमें cranes, track, switches, signalling equipment, locomotive का, लोकोमोटिव, ये सारी चीज़ें जो है हमें प्रोवाइड करवें, क्योंकि हमें डिफ़िकल्टीज हो रही है इनको डायरेक्टली परचेज करने में यूएस सैंक्शन की वजह से। तो कहने का मतलब ये है कि भाई हमारा एग्रीमेंट भले ही कैंसिल हो गया हो, हमें उसमें जो भी प्रॉब्लम्स की वजह से, लेकिन हमें एक तरीके से इसमें आप जो इक्विपमेंट है उनकी सपोर्ट करिए। इनके अलावा डेढ़ सौ मिलियन डॉलर की line of credit, line of credit का मतलब एक तरीके से एग्रीमेंट कह सकते हैं कि एक भरोसा कह सकते हैं कि भाई आप जब चाहे इसका यूज़ कर सकते हैं, उसको भी कहीं ना कहीं एक्टिवेट कर दीजिएगा। 2018 में जो एग्रीमेंट हुआ था, प्रेसिडेंट रूहानी जो ईरान के विजिट की थी भारत के अंदर, ठीक है। इनके अलावा भारत के चाहे वो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हो चाहे DEFENCE मिनिस्टर हो, रिसेंटली वो ईरान की यात्रा पर गए थे जब शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशंस की मीटिंग में भाग लेने के लिए वहाँ पर गए थे। उसके बाद जब वो रिटर्न कर रहे थे तब ईरान में उन्होंने कुछ टाइम के लिए बातचीत की थी। इनके अलावा कई सारी चीज़ें हैं, जैसे रेलवे ट्रैक पर बात की जा रही है कि उसमें कंस्ट्रक्शन में कुछ प्रॉब्लम्स है या इक्विपमेंट प्रॉपर नहीं मिल रहे हैं। भारत भी ये चाहता है कि भारत तुर्कमेनिस्तान या सेंट्रल एशिया तक रीच करे, तो वो केवल तभी होगा जब हमारे ईरान के साथ रिलेशन स्ट्रांग होंगे। इन सब के अलावा भारत की जो ओएनजीसी विदेश है वो भी फरजाद बी गैस फील्ड को डेवलप कर रही थी और उसमें भी कहा कि हम लोग यहाँ पर भी आप प्रॉपरली काम करिए और ईरान और इंडिया इन दोनों के रिलेशन अगर ठीक ठाक होंगे तो कोऑपरेशन से और कोऑर्डिनेशन से काफ़ी चीज़ें जो है वो इम्प्रूवमेंट हो सकती है। यूएस पोल की वजह से हो सकता है कि कुछ पॉजिटिव वहाँ पर चीज़ें हो। रिसेंटली चाइना ने 25 ईयर का एक स्ट्रेटजिक कोऑपरेशन एग्रीमेंट किया था चाइना और ईरान के बीच में, लगभग 400 बिलियन डॉलर के आसपास। इस फंड का यूज़ किया जा सकता है चाबहार डेवलपमेंट करने के लिए, मकरान कोस्ट के लिए और ऑयल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए, इन सब के अलावा फ्री ट्रेड जोन्स के लिए। हालांकि भारत के लिए स्ट्रेटजिकली इस तरह के जो इन्वेस्टमेंट चाइना कर रहा है वो चैलेंजिंग होंगे, ठीक है। तो इन सब के बीच में भारत और ईरान के रिलेशंस क्या होंगे वो आने वाले समय में पता चलेगा। रिसेंटली दोनों के बीच में एक तरीके से कोई ऐसे एक्टिव रिलेशन नहीं है। आप लोगों को नीचे कमेंट करना है कि हमने रिसेंटली पढ़ा था ईरान, ईरान टच करता है कैस्पियन सी से, कैस्पियन सी के आसपास जो भी कंट्री है वो आप नीचे कमेंट करेंगे। इसके बाद पेज नंबर 12 पे जाएंगे, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का ये पेज है और संडे को इस पे आते हैं। पहले कई बार कई साथी पूछते थे कि इस पेज को डिस्कस क्यों नहीं करते, तो इस पेज को हम डिस्कस करेंगे, लेकिन डिस्कस तभी करेंगे जब बेसिक क्वेश्चन यहाँ पर आएंगे। ये एक तरीके से ऐसे हाईलाइटेड टॉपिक के बारे में डिस्कस किया जाएगा जो कि रिलेवेंट है, ठीक है। तो दो इसमें पढ़ेंगे आज। पहली बात की जा रही है delivery of COVID nineteen vaccine poses a huge challenge, कि कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की डिलीवरी उनको एक तरीके से दूर तक पहुंचाना इतना आसान नहीं होगा, बहुत सारे चैलेंजेस क्रिएट करेगी। उसके बारे में इन्होंने डिटेल से डिस्कस किया है। सबसे पहले बात किया कि कोविड नाइन्टीन वैक्सीन जो है एक आरएनए वैक्सीन होगी और पर्टिकुलर रिक्वायरमेंट क्या है, माइनस सेवेंटी डिग्री से सेल्सियस से लेकर माइनस एट्टी डिग्री तक, डिग्री सेल्सियस तक कोल्ड चेन यहाँ पर चाहिएगी। और वो टेक्नोलॉजी अभी मतलब उसमें फंक्शन करना, उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चरली डेवलप करना ये इतना ईजी नहीं होगा, यानी अल्ट्रा कोल्ड टेम्परेचर इसके लिए रिक्वायरमेंट होगा। भारत सरकार ने रिसेंटली जो अपनी पॉलिसी एक तरीके से जो प्रोक्योरमेंट को लेकर हो या डिस्ट्रीब्यूशंस को लेकर हो या इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम को के तहत हो, चार लोगों की कैटेगरी बनाई है। पहले पहला उनको लिए फ्री ऑफ चार्जेस इसको बोल सकते हैं। इनमें प्रायोरिटी ग्रुप में सबसे पहले हेल्थ केयर प्रोफेशनल आएंगे, जिसमें डॉक्टर, नर्सेज और आशा वर्कर जो होती हैं वो इंक्लूड किए जाएंगे। सेकेंड कैटेगरी के अंदर फ्रंट लाइन वर्कर जो होते हैं, जैसे पुलिस और आर्म्ड फोर्सेज है, वो इसके अंदर आएंगे। थर्ड कैटेगरी के अंदर आएंगे जो एज और अबोव फिफ्टी है, और फाइनली जो है पचास साल से कम विद कोमॉर्बिडिटीज। ये रैंकिंग की गई है कि इन लोगों को पहले प्रायोरिटी दी जाएगी वैक्सीन्स को हासिल करने में, ठीक है।
तो इस तरह के जो रैंक्स है ये सिंपल रैंकिंग नज़र आती है, लेकिन क्या इस तरह की कोई चॉइसेस हो सकती है? फॉर एग्जांपल कोई व्यक्ति सीरियस है, वो इसकी एज इसमें नहीं कवर होती या बहुत छोटा वो है, तो क्या उनको इम्यूनाइजेशन नहीं किया जाएगा? ये कुछ कंसर्न्स है। और क्या अगर मान लेते हैं कि एक वैक्सीन यूथ पर जल्दी काम करती है तो क्या सीनियर सिटीजन्स को अवॉइड किया जाएगा, या यूथ को एज जिसकी कम है लेकिन वो बहुत सीरियस है, क्या उसको वैक्सीन नहीं दी जाएगी? ये कुछ कंसर्न्स हैं जिसमें क्लैरिटी होनी बहुत ज़रूरी है। इन सब के अलावा जो सबसे इम्पोर्टेंट है कि इसके लिए अल्ट्रा स्लो टेम्परेचर चाहिए, माइनस सेवेंटी डिग्री से माइनस एटी डिग्री सेल्सियस तक हमें जो है वो कोल्ड चेन एस्टेब्लिशमेंट करनी पड़ेगी, क्योंकि अभी वैक्सीन जो है वो फेज़ थ्री के अंदर है। ये एक तरीके से इसके बाद फाइनल स्टेज के अंदर जाएगी और जो अप्रूवमेंट अप्रूवल मिलेगी उन सब के बाद ये पूरा फंक्शन करना शुरू करेगी। इनके अलावा यहाँ पर बताया गया कि जो अफ्रीका के अंदर, वेस्टर्न अफ्रीका के अंदर इबोला वायरस जब हुआ था तब उसमें भी हंड्रेड थाउजेंड डोजेज जो इस तरीके से मैनेज की गई थी, ये इबोला से भी खतरनाक कह सकते हैं क्योंकि इसका असर बहुत ज़्यादा हो रहा है। इसके अलावा आप देखेंगे हमें tens and hundreds of millions बहुत बड़े स्केल पर भारत के लिए वैक्सीन चाहिएगी। हमें केवल हज़ारों में वैक्सीन नहीं चाहिए, हमारा देश बहुत बड़ा है, हमें मिलियन इवन बिलियन तक वैक्सीन जो है वो रिक्वायरमेंट होगी। इसके अलावा यूएस, यूके और दुनिया भर के जितने भी देश हैं वो उन सब के लिए इतना ईजीली नहीं होगा इसको फिजिबल करना, ठीक है। इन सब के अलावा हमें बड़ी संख्या में रिसोर्सेज चाहिए इनको एक तरीके से स्टोरेज रिक्वायरमेंट को कंप्लीट करने के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलपमेंट करने के लिए, चाहे फ्रीजर्स हो या अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई के बारे में हो, इन सब के लिए रिक्वायरमेंट क्या है, बड़ी संख्या में इंफ्रास्ट्रक्चर और इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए बड़ी संख्या में पैसा, ठीक है। तो पैसा यहाँ पर अच्छा खासा खर्च होने वाला है। उसके बाद डिस्ट्रीब्यूट करना, डिलीवरी करना वैक्सीन्स को, ये अपने आप में एक चीज़ें होंगी। इनके अलावा भारत का जो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम्स है उसके बारे में उसको क्या कनेक्ट कर सकते हैं इसके थ्रू, तो उसके बारे में बताया गया कि भारत में दो तरीके से वैक्सीन दी जाती है, चाहे वो इंजेक्ट इंजेक्शंस के थ्रू या जो ओरल ड्रॉप्स होते हैं उसके थ्रू। तो ओरल ड्रॉप जो है वो कहीं ज़्यादा बेटर रिजल्ट लेकर आई है, क्योंकि पोलियो वैक्सीन्स को लेकर हो, पोलियो के जो ओरल ड्रॉप्स थे उसमें हमने देखा पोलियो को इरेडिकेट करने में, उसको ख़त्म करने में हमें मदद मिली। इसके अलावा हमें हमारे पास पोलियो, मीजल्स, रूबेला कैंपेन, इन सब का एक्सपीरियंस है, उन सबसे भी हम बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं। और ख़ासकर बच्चों में और अडल्ट्स में ये देखा जाता है कि प्रोग्राम, अगर कोई इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है, किसी का टीकाकरण का अगर हमने प्रोग्राम लॉन्च करना है तो पॉसिबिलिटीज़ होगी कि हम बच्चों को खासकर प्रायोरिटी दें। इनके अलावा अगर वैक्सीन्स वैक्सीन्स हमारे पास मिलती है प्रॉपरली तो उसको हर एक सेक्टर तक, गवर्नमेंट सेक्टर जितने पब्लिक सेक्टर है उनमें प्रॉपरली अवेलेबल करवाएं, डिस्ट्रीब्यूट करवाएं। और एक तरीके से इस बात को भी इंश्योर करना पड़ेगा कि ब्लैक मार्केटिंग जैसी चीज़ें यहाँ पर न हो। इनके अलावा प्राइवेट कंपनीज भी बाय कर सकती है और उसको एक उचित रेट जिसको बोलते हैं, फेयर प्राइसेस पर वो सेल कर सकती है। क्योंकि अगर वैक्सीन्स की डोजेज कम होगी तो फेयर प्राइस होना बहुत मुश्किल है। अगर वैक्सीन्स की डोजेज अच्छी खासी होंगी तो फेयर प्राइस को कंटिन्यू किया जा सकता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो डिस्कशन की गई यहाँ पे। सेकेंड इसी पेज पे एक आर्टिकल है, soak in the sun, sleep early and tight to avoid myopia. यानी मायोपिया की समस्याएं, प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है। मायोपिया का मतलब क्या है? निकट दृष्टि दोष जिसको हिंदी में बोलते हैं। और निकट दृष्टि दोष का मतलब क्या है कि पास की वस्तुएं तो ठीक ठाक दिखती है, लेकिन जो दूर की चीज़ें होती है वो प्रॉपरली नहीं दिखती। अब ये इश्यू क्या है, इन्होंने बताया कि अगर इसी तरीके से चलता रहा तो 2050 तक 64 मिलियन चिल्ड्रन जो है वो अर्बन इंडिया के अंदर मायोपिया के शिकार हो जाएंगे, मायोपिया से पीड़ित वो देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो ये जैसे आप यहाँ पर देखेंगे फोटोग्राफ में, और ये बच्चा जो है वो जिसने स्पेक्ट लगाए हुए हैं, ये बेसिकली एक जीरो नंबर का ये स्पेक्ट होगा और अल्ट्रा वायलेट के लिए यूज़ किया। इसमें हल्की सी जो ग्रीन शेड आप, आप देखेंगे स्पेक्ट्स के अंदर, ये अल्ट्रा वायलेट की वजह से होती है। अगर आप स्मार्टफोन, कंप्यूटर या कोई भी चीज़ें यूज़ करते हैं तो अल्ट्रा वायलेट वाला स्पेक्ट ज़रूर लगाइएगा। उससे क्या होगा कि आपको भी मायोपिया नहीं होगा। और अगर आप देखें कंटिन्यू यूज़ कर रहे हैं स्मार्टफोन, लैपटॉप, कंप्यूटर, टैबलेट कोई भी, वो कंटिन्यू अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो आपकी आइज़ पर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेन करती है, प्रॉब्लम करती है। तो उन सबसे बचने के लिए पहली तो से, सेम चीज़ें हैं कि जल्दी सोइए, रात को कोशिश करिए कि मोबाइल्स यूज़ ना करें, स्मार्टफोन यूज़ ना करें। अगर करना ही है तो जीरो नंबर का स्पेक्ट आता है अल्ट्रा वायलेट का, वो यूज़ कर सकते हैं। इनके अलावा मायोपिया के बारे में इन्होंने डिटेल से बताया कि मायोपिया बेसिकली क्या, TECHNICAL terms इन्होंने यूज़ करी बेसिकली थोड़ी साइंटिफिक, तो मैं इंग्लिश में आपको पढ़ के सुना देता हूँ, आप इसका मतलब समझ लेना अपने हिसाब से। Myopia, myopia occurs when the eyeball become longer relative to the focusing power of the cornea and the lens. This leads to focus not on the surface of the retina but at a point before it. यानी कहने का मतलब है कि ये रेटिना के सरफेस जो होता है उस पर फोकस नहीं करता, उससे पहले फोकस करता है। तो इसका मतलब क्या है कि आपको विजिबिलिटी जो है पास की तो ठीक ठाक होगी, लेकिन अगर आप थोड़ा सा आगे देखना कर की कोशिश करेंगे वो साफ साफ आपको नहीं देखने को मिलेगा। तो ये कुछ कंसर्न है। इसमें अलग अलग कैटेगरीज के बच्चों के बारे में अलग अलग उसमें जो है एनालिसिस किया गया, और सबसे ज़्यादा जो है वो कंसर्न है वो है बच्चों को लेकर ही, क्योंकि सबसे ज़्यादा स्मार्टफोन और इस तरह की चीज़ें शायद अब बच्चे यूज़ करने लगे हैं, और क्योंकि स्मार्टफोन अब घर घर की एक आइडेंटिटी हो गई है तो उस वजह से बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। प्ले ग्राउंड में खेलना वो सब चीज़ें धीरे धीरे कम हो रही है, ख़त्म के बराबर हो रही है। बच्चे मोबाइल पे खेलना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो इस तरह की चीज़ें हैं और इसका असर दुनिया भर में होगा, हमारे बच्चों पर भी होगा, तो उसके बारे में यहाँ पर डिस्कशन किया गया। आप लोगों के लिए सेकेंड क्वेश्चन है, मायोपिया या फिर निकट दृष्टि दोष, उसको दूर करने के लिए कौन से लेंस का हम यूज़ करते हैं, कॉनकेव या कॉन्वेक्स या उत्तल या अवतल। आप लोगों को नीचे कमेंट करना है, ठीक है।
अब इसके बाद फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन के अंदर जो पूरे वीक चीज़ न्यूज़ में रहती है उनके बारे में डिस्कस किया जाता है ब्रीफ के अंदर। तो इसमें तीन चीज़ें डिस्कस करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट पेज पे एक इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है उसको हम कवर करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे left hand side NEET quota in Tamil Nadu. Tamil Nadu के अंदर नीट कोटा के बारे में बात की जा रही है। नीट बेसिकली क्या है, एक एलिजिबिलिटी एग्जामिनेशन है, खासकर मेडिकल एंट्रेंस एग्जामिनेशन इसको बोल सकते हैं। तमिलनाडु हमेशा से नीट का विरोध करता रहा है, कई सारे रीजन है उसके पीछे। तो इन्होंने अभी क्या डिसाइड किया कि 7.5% सीट जो है वो मेडिकल एडमिशन के लिए स्टेट रन स्कूल जो भी है उनको उनके लिए रिजर्व कर दी जाएगी, ठीक है। तो इन्होंने एक तरीके से रिजर्वेशन प्रोवाइड किया अंडर ग्रेजुएट मेडिकल एडमिशन्स के लिए को लेकर। तमिलनाडु नीट का अपोजिट क्यों कर रहा है, दो रीजन है तमिलनाडु के। सबसे पहले अगर आप देखेंगे जो nationally national eligibility cum entrance test है, ये विरोध करने के पीछे रीजन है सिलेबस। पहली बात इंटीग्रेटेड सिलेबस नहीं है। जो नीट में जो एग्जामिनेशन होता है ये बोल रहा है कि उसमें सीबीएसई का जो सिलेबस है उसको ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है और जो स्टेट सिलेबस है उसको ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं दी जाती। इसमें इन इनका तर्क अपनी जगह सही हो सकता है क्योंकि जो एजुकेशन है खासकर प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन ये स्टेट सब्जेक्ट के अंदर आती है। एजुकेशन तो कॉन्क्रीट में आएगी लेकिन सेकेंडरी और प्राइमरी एजुकेशन जो है वो स्टेट सब्जेक्ट में, और इसीलिए आप देखेंगे अलग-अलग स्टेट का अलग-अलग सिलेबस आपको देखने को मिलेगा। तो ये कंसर्न है कि एक इंटीग्रेशन नहीं है सिलेबस के अंदर। दूसरा कंसर्न क्या है कि तमिलनाडु एक ऐसा स्टेट है जहाँ पर आप देखेंगे नीट के लिए तैयारी करते हैं जो बच्चे, उनमें सुसाइड काफ़ी एक प्रॉब्लम, काफ़ी एक तरीके से कंसर्न भी है कि बहुत सारे बच्चे जो है वो उसमें एग्जीक्यूट नहीं कर पाते प्रॉपर और उसके बाद वो ऐसा डिसीजन लेते हैं। तो इस तरह के कंसर्न है, ये चिंता है सरकार की अपनी तरफ से, क्योंकि देखिए अपने जो ह्यूमन रिसोर्सेज है उसको हम इस तरीके से खो देंगे तो वो एक बड़ा कंसर्न है। तो ये एक रीज़न है वहाँ पर। इनके अलावा अगर रिजर्वेशन दिया जाएगा तो क्या इसका इम्प्लीमेंटेशन होगा उसको पढ़ने की ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है, क्या इस इस तरीके से दे सकते हैं नहीं दे सकते हैं। तो कंसर्न ये होंगे कि अगर गवर्नमेंट स्कूल को दे दिए जाएंगे तो फिर प्राइवेट स्कूल वाले इसका विरोध करेंगे, लीगल केस होंगे, वो सारी चीज़ें कंटिन्यू चलती रहेगी। इसके अलावा अमेरिकन इलेक्ट्रल सिस्टम के बारे में बात, और रिसेंटली जो इलेक्शंस हुए यूएस प्रेसिडेंट के लिए, वहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप ने एलिगेशन लगाया कि भाई एक तरीके से फ्रॉड जैसी चीज़ें यहाँ यहाँ पर देखने को मिल रही है, प्रॉपर ये इलेक्शंस नहीं हुए, तो वो सारी चीज़ें डिटेल से बताई गई यहाँ पे। थर्ड एडिटोरियल यहाँ पर पढ़ना है, ब्रीफ में पढ़ेंगे क्योंकि एक मेन आर्टिकल हमें पढ़ना है। इसके अलावा यहाँ पर बताया कि interfaith marriages, marriage conversion and the law. Recently कई सारी चीज़ें न्यूज़ में रही। उत्तर प्रदेश और हरियाणा गवर्नमेंट ने एक लॉ फ्रेम करने के बारे में कहा कि हम एक ऐसा लॉ फ्रेम करेंगे जिसमें ज़बरदस्ती अगर कोई कन्वर्जेशन करता है, कन्वर्जेशन कन्वर्जन सॉरी कन्वर्जेशन नहीं, कन्वर्जेंस करता है। कन्वर्जन का यहाँ पर मतलब क्या है कि कोई मान लेते हैं हिंदू धर्म से और मुस्लिम धर्म में उसको ज़बरदस्ती फोर्सफुली कन्वर्ट किया जाता है, या मुस्लिम है उसको हिंदू में कन्वर्ट किया जाता है फोर्सफुली। तो इस सब के लिए मैरिज के बाद, तो इन सब के लिए एक तरीके स्पेशल मैरिज एक्ट के अंदर प्रोविजंस किए जाएंगे या उसमें जो है चेंज किए जाएंगे, एक लॉ फ्रेम किया जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत ही सेंसिटिव सा मामला है और इसमें ये माना गया कि इवन भारत का संविधान जो है वो ज़बरदस्ती कभी भी इस तरह की चीज़ें जो है वो करने के लिए मनाही करता है कि अगर भले ही आपकी शादी हो गई हो दूसरे रिलीजन में या इंटरफेथ मैरिज हो गई हो, लेकिन किसी को भी ये राइट नहीं होगा कि वो उस व्यक्ति के रिलीजन को फोर्सफुली जो है चेंज करवा दे, क्योंकि ये हमारे संविधान के बेसिक फंडामेंटल राइट का जो है वायलेशन है। इन सब के अलावा यहाँ पर बात की जा रही है उत्तर प्रदेश, हरियाणा के चीफ मिनिस्टर और कर्नाटका के जो एक मिनिस्टर वो ये बोल रहे हैं कि यहाँ पर इसके लिए एक स्ट्रॉन्ग लॉ बनाया जाएगा और स्पेशल मैरिज एक्ट जो 1954 है उसके अंदर अमेंडमेंट किया जाएगा ताकि इस तरह की चीज़ें ना हो, ठीक है। देखिए इतना सेंसिटिव मामला है कि इवन केरला गवर्नमेंट ने तो जो उसमें डिटेल दी जाती है उनको भी हाइड कर दिया ताकि कम्युनल वायलेंस ना हो, ठीक है। एक तरीके से एक दूसरे रिलीजन के ख़िलाफ़ या जो एक दूसरे समुदाय उसके ख़िलाफ़ लोग ना हो, तो वो सारी चीज़ें हुई हैं। तो बहुत बहुत सेंसिटिव सा मामला है और क्या करेगी सरकार क्या नहीं करेगी वो आने वाले समय में पता चलेगा। इसके बाद लास्ट हमें चीज़ें जो पढ़नी है वो बेसिकली पेरिस अकॉर्ड के बारे में है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये इंपॉर्टेंट इस बार इसलिए भी हो गया क्योंकि जो बिडेन के प्रेसिडेंट बनने से एक बार फिर से ये एक्टिवेट हो सकता है, प्रॉपरली फंक्शन कर सकता है। A race against the clock to keep the planet cool, यानी हम अपने प्लेनेट को या हमारी पृथ्वी को उसमें ठंडा रखने में कैसे मदद कर सकते हैं, उसका टेम्परेचर राइज हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, या क्लाइमेट चेंज को कैसे हम एक तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं, उन सब के बारे में जो बिडेन 2020 के प्रेसिडेंशियल रेस में जीत गए हैं। तो उसके बाद क्या होगा, क्लाइमेट चेंज के खिलाफ जो फाइट हम लड़ रहे हैं खासकर पेरिस अकॉर्ड के मामले में, उसमें हम कैसे फंक्शन करेंगे, इस बारे में बताया गया है। देखिए दुनिया भर के देश ये चाहते हैं कि इस इस सेंचुरी के एंड तक टू degree Celsius pre industry level तक हम पहुँचे और इवन 1.5 डिग्री सेल्सियस तक जो है वो पहुँचे। UN framework convention on climate change में 197 पार्टीज हैं और इनमें से 188 ने इसमें साइन किया, उसको रेटिफिकेशन दिया। हालांकि डोनाल्ड ट्रंप ने उससे पुल आउट कर लिया था इस एग्रीमेंट से। इनके अलावा यूएस जो है एक तरीके से इस टाइम उनके ऊपर एक तरीके से नज़र होगी पूरी दुनिया की, क्योंकि इस अकॉर्ड में उनका अमेरिका का शामिल होना बहुत बहुत ज़रूरी है। चार नवंबर को इलेक्शन, चार नवंबर को डिक्लेयर हुए कि <clears throat> वहाँ पर इलेक्शन का जो कार्यकाल था, या जब वहाँ पर इलेक्शन हुए थे पिछली बार चार नवंबर को, तो उस टाइम जब ट्रंप बने थे तो उन्होंने इससे एक्सक्लूड कर लिया था, अपने आप को बाहर निकाल लिया था UN Paris agreement on climate change से। हालांकि प्रेसिडेंट बराक ओबामा हो या जो बिडेन हो, वो कहीं ना कहीं इस इस बारे में कहते हैं कि वो पेरिस एग्रीमेंट के साथ काम करना चाहते हैं, लेकिन ट्रंप ने अपने आप को वहाँ से बाहर निकाला क्योंकि ट्रंप जो है प्रेसिडेंट थे तो उन्होंने वो सब चीज़ें की। अब दुनिया भर की फिर से उन पर नज़र होगी क्योंकि जो बिडेन ने अपने जो डिबेट हो रहे थे उनमें इस बारे में डिस्कशन भी किया है। और सिविल सोसाइटी जो है वो पूरी उनका भी दुनिया भर में प्रेशर है कि आपको काम करना पड़ेगा टू डिग्री सेल्सियस तक और उसको कम करने के लिए, और जो भी इसमें प्रोटोकॉल्स हैं, जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन है, उनको फॉलो करना पड़ेगा। इनके अलावा जो आईएनडीसी है यानी इंटेंडेड नेशनल डिटर्मिनेशन जो है, कंट्रीब्यूशन जो भी होगा उसको कैसे रिड्यूस करेंगे, ग्रीन हाउस गैसेज को कैसे रिड्यूस करेंगे, इन सब के बारे में बातचीत की गई है। इनके अलावा United Nation Framework Convention on Climate Change जो है U N F triple C, इसको रेटिफाई वन एटी एट कंट्रीज ने किया, लेकिन अमेरिका क्योंकि इसकी पार्टी नहीं है, इसका मेंबर इस टाइम नहीं है, उसको वापस से उसमें ऐड होना ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं। इनके अलावा इसके अंदर जो फंड के बारे में बात की गई कि हंड्रेड बिलियन डॉलर जो है वो टारगेट किया गया कि हर साल कलेक्ट किया जाएगा और ये फंड जो है यूज़ किया जाएगा ऐसी कंट्री के लिए जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है और उनके उनको जो है मिटिगेट और अडेप्ट टू क्लाइमेट चेंज इस तरह की टेक्नोलॉजीज़ को आ, हासिल करने के लिए, ट्रांसफ़र क्लीन टेक्नोलॉजी को ट्रांसफ़र करने के लिए वो सब चीज़ें होंगी। हालांकि एक बड़ा इशू है, OECD की एक स्टडी आई कि भाई इसमें अभी 2018 के अंदर 78.9 बिलियन डॉलर ही कलेक्ट हुआ, जो कि काफ़ी कम है और ये शायद कमी है यूएस द्वारा जो विड्रॉ किया गया। इनके अलावा पेरिस एग्रीमेंट में ट्रांसपेरेंसी को लेकर काम किया जाए, इनमें कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव करना, कम करना और intergovernmental panel on climate change भी कहीं ना कहीं इसमें एक इंपॉर्टेंट रिपोर्ट जो पब्लिश करता है, शो करता है कैसे फंक्शन कर रहा है, रिव्यू करने में मदद करता है, कंट्रीज़ की परफॉर्मेंस को रिव्यू करता है, उनके एमिशन रिडक्शन टारगेट्स को रिव्यू करता है। इनके अलावा क्योंकि सी ओ टू के बारे में बात करें तो सी ओ टू में जो है अमेरिका एक, एक तरीके से सेकंड लार्जेस्ट एमिटर है आफ्टर चाइना, ठीक है, तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी वैसे भी ज़्यादा होगी। इनके अलावा जब प्रॉपरली डिस्कशन हो रहा था ग्रीन हाउस गैसेज पर, हाई पोल्यूशन सेक्टर्स को लेकर, चाहे कोल प्लांट्स हो, fossil fuels powered ground transport transport हो, ये कहीं ना कहीं इसके बारे में बात हुई। और जो जो बिडेन प्रेसिडेंट बने उन्होंने इस बात पर फोकस भी किया था कि हम इसमें डिस्कशन करेंगे और डिस्कशन के साथ साथ हम क्लीन एनर्जी को प्रमोट करेंगे। जो बिडेन का जो प्लान था उन्होंने कहा था क्लीन एनर्जी रिवोल्यूशन लेकर आएंगे, एनवायरमेंटल जस्टिस होगा जिसके अंदर हम लोग मिलकर काम करेंगे, जिसमें चाइना, इंडिया और अमेरिका, जो बड़ी एमिटर कंट्रीज है वो सारे मिलकर काम करेंगे और विद इन हंड्रेड डेज वो यूरोपियन यूनियन हो, इंडिया के साथ, चाइना के साथ, इन सब के साथ मिलकर काम करेंगे। पेरिस पैक्ट को लेकर 2020 क्योंकि पूरा का पूरा ईयर पेंडेमिक का रहा, इन सब के बावजूद पूरी दुनिया में इस बात को लेकर जो है वो डिस्कशन हो रहा है कि क्लाइमेट चेंज को लेकर एक कंसेंस होना चाहिए, एक तरीके से सहमति होनी चाहिए और 2025 तक हम एक तरीके से प्रोग्रेस करें जीरो एमिशंस को लेकर या उसमें एमिशंस में कमी देखने को मिले। ठीक है, इसके कई सारे आर्टिकल्स हैं पेरिस क्लाइमेट चेंज के, तो उसके बारे में तो हम नहीं पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जिसके बारे में पता होना चाहिए। आ, क्योंकि भारत, चाइना, यूरोपियन यूनियन और अमेरिका ये बड़े एक तरीके से कंट्रीब्यूटर रहे हैं, एमिट करते हैं सी ओ टू को, उन सब की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ज़्यादा है। तो भारत ने अपना प्लान बताया कि 2030 तक हम कई सारी चीज़ें करेंगे और इसमें इलेक्ट्रिकल व्हीकल को प्रमोट करना हो, इंटरनेशनल सोलर अलायंस एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर है उसका, इसके अलावा सी ओ टू को एमिशंस को कम करना हो, हमने अभी बी एस सिक्स जो लागू किया है, भारत स्टैंडर्ड सिक्स, ये भी कहीं ना कहीं उसको डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हिट करता है, ये एक तरीके से उसके टारगेट्स को अचीव करने के बारे में है। इनके अलावा हम कंटिन्यू चाहे इस तरह सोलर एनर्जी हो या जो एक रिन्यूएबल एनर्जी है उसको लेकर हम कंटिन्यू काम कर रहे हैं। इलेक्ट्रिकल व्हीकल में या जो थोरियम रिलेटेड बैटरीज उन पर काम किया जा रहा है, तो continue government of India world जो है इस बारे में काम कर रहा है। इनके अलावा क्योंकि यूएस की एज यूजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत बड़ी है, वो बड़ी कंट्री है और कार्बन एमिट भी बड़ी संख्या में करता है, तो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो इस डील को जो है वो आगे लेकर जाए और एक तरीके से मिलकर काम करे। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसके बारे में डिस्कस करनी थी हमें, और क्योंकि इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में डिस्कस किया गया ग्रीन हाउस गैसेज, तो आप लोग थर्ड क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, मेंशन करिए ग्रीन हाउस गैसेज कौन कौन सी है, वो आप नीचे मेंशन कर सकते हैं। तो आज के the Hindu newspaper में इतना ही, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आएगा। और I would like to request you please questions के आंसर ज़रूर करिए। इन क्वेश्चंस के आंसर्स करने से आपके अंदर भी कॉन्फिडेंस आएगा, मुझे भी कॉन्फिडेंस आएगा कि मैं और ज़्यादा मेहनत करूं। और अगर आपको कहीं भी लगता है कि कहीं मिस्टेक्स हुई है किसी वर्ड्स के अंदर तो आप करेक्शन करवा दीजिएगा, और इस करेक्शंस के साथ हम आगे बढ़ेंगे। थैंक यू, जय हिंद।